वीजे और आरजे ने एक दिवस सैंडविच मंगाया और उसे प्लेट में दिया। एक सैंडविच के चार टुकड़े थे और दूसरे सैंडविच के दो टुकड़े। आपको क्या लगता है कि पीजे को वास्तव में अधिक सैंडविच मिले हैं? आइए जान लेते हैं। कागज़ का एक आयत के आकार का टुकड़ा लें। मान लीजिए कि ये हमारा सैंडविच है, ठीक है? अब इस कागज़ या सैंडविच को दो समान टुकड़ों में बांट ले। इसका मतलब है कि ये दो समान टुकड़े जब एक साथ जुड़ जाएँ, तब एक सैंडविच बन जाएगा। क्या आप सहमत हैं? अब एक और आयत के आकार का कागज़ या टुकड़ा लें और उसे चार समान टुकड़ों में विभाजित करें, जैसा कि ऊपर वाले चित्र में पीजे को मिला है। मतलब चार समान टुकड़ों को आपस में मिलाने पर एक सैंडविच बन जाएगा। अब आप क्या सोचते हैं, क्या पीजे को अधिक सैंडविच मिले हैं? बिल्कुल सही। अब उन दोनों के पास एक सैंडविच है। फिर ऐसा क्यों हुआ कि लड़की को लगा कि पीजे को चार और उसे दो ही सैंडविच मिले हैं? क्योंकि उसने टुकड़ों की तुलना की। अगर उसने पीजे के पूरे सैंडविच की तुलना अपने सैंडविच से की होती तो वो पाती कि उसे दो में से दो अर्थात दो बटा दो बराबर एक और पीजे को मिला है चार में से चार यानी चार बटा चार बराबर एक, और इसका अर्थ है कि दोनों को समान सैंडविच मिला है। अतः हम कह सकते हैं कि दो बटा दो बराबर चार बटा चार तथा इन दो भिन्नों का समान मूल्य है जो कि पूर्ण एक है। इस प्रकार के भिन्नों को तुल्य भिन्न अर्थात इक्विवेलेंट फ्रैक्शंस कहते हैं। इक्विवेलेंट इस शब्द को दो भागों में विभाजित किया गया है। इक्वी का अर्थ है इक्वल अर्थात समान और वैलेंट का अर्थ है वैल्यू मतलब मूल्य। इसे बेहतरीन ढंग से समझने के लिए एक और उदाहरण लेते हैं। आपके पास कागज का टुकड़ा है। पहले से ही हमने इसे दो समान भागों में विभाजित किया है। आइए इस हिस्से में रंग भरते हैं। यह रंगीन भाग दो में से एक को दर्शाएगा, जिसे हम एक बटा दो कहेंगे। अब यदि हम दूसरी प्रकार से मोड़ते हैं, चलिए लंबवत मोड़ते हैं, क्या देखा आपने? अब बताइए कि सारे समान भागों में से कितने भाग रंगीन हैं? हाँ, चार भागों में से दो भाग रंगीन हैं।
अब रंगीन भाग को दो बटा चार के रूप में दर्शाया जा सकता है, लेकिन क्या आपने देखा कि अभी भी एक बटा दो और दो बटा चार समान है, जो उस रंगीन आधे कागज़ के टुकड़े को दर्शाते हैं? इसका अर्थ है एक बटा दो और दो बटा चार ये दोनों तुल्य भिन्न हैं। चलिए एक और बार कागज़ को मोड़ते हैं। इस बार हम सीधा या ऊर्ध्व तरीके से मोड़ेंगे। क्या देखा आपने? कितने समान भागों में से कितने भाग रंगीन हैं? जी हाँ, कुल आठ भागों में से चार भाग रंगीन हैं। रंगीन भाग को हम चार बटा आठ कह सकते हैं, लेकिन क्या आपने देखा कि चार बटा आठ भी कागज़ के आधे रंगीन हिस्से को ही दर्शा रहा है, जैसे एक बटा दो और दो बटा चार। इसका अर्थ है एक बटा दो, दो बटा चार और चार बटा आठ का मूल्य समान है, जो आधे के अर्थात एक बटा दो के जितना है, और इसी कारण से इन्हें तुल्य भिन्न कहा जाता है। आइए फिर से देखते हैं कि हमें वास्तव में दो बटा चार से एक बटा दो कैसे मिला। हमने कागज को जब एक बार मोड़ लिया, इसका अर्थ हमने प्रत्येक भाग को फिर से दो समान भागों में विभाजित कर दिया, ताकि दो गुना दो बराबर चार। और अब हमने ऐसे किया, तब जो रंगीन भाग भी दो समान भागों में विभाजित हो गया, अब एक रंगीन भाग एक गुना दो बराबर दो रंगीन भाग बन गए। इस प्रकार हमें रंगीन भाग को दर्शाने के लिए एक नया भिन्न दो बटा चार मिल गया। इसका अर्थ है हम एक बटा दो के अंश और हर दोनों को दो से गुणा करके एक समान भिन्न दो बटा चार प्राप्त करते हैं। और इसका अर्थ ये भी है कि यदि हमारे पास एक भिन्न दो बटा चार है और हमें तुल्य भिन्न प्राप्त करना हो तो हम अंश और हर दोनों को दो से विभाजित करके, जिससे एक बटा दो ये दो बटा चार इस भिन्न का तुल्य भिन्न बन जाएगा। इसी प्रकार दो बटा चार में से चार बटा आठ प्राप्त करने के लिए हम फिर से एक बार कागज को मोड़ेंगे, जिसे वो दो समान भागों में विभाजित हो जाएगा, ताकि अब कुल चार गुना दो बराबर आठ भाग और हर रंगीन भाग दो समान भागों में विभाजित हो गए हैं, जिससे दो रंगीन भाग अब दो गुना दो बराबर चार रंगीन भाग बन गए हैं। अब हमें रंगीन भाग को दर्शाने के लिए चार बटा आठ एक नया भिन्न मिल गया है। इसका मतलब है कि हमने दो बटा चार के अंश और हर दोनों को दो से गुणा, जिससे हमें एक तुल्य भिन्न प्राप्त हुआ जो चार बटा आठ है। इसका अर्थ यह भी है कि यदि हमारे पास चार बटा आठ यह भिन्न है और हम इसका तुल्य भिन्न करना चाहते हैं तो हमें तुल्य भिन्न प्राप्त करने के लिए अंश और हर दोनों को दो से विभाजित करना होगा। चार बटा आठ को दो से विभाजित कर दो बटा चार प्राप्त होगा, जो चार बटा आठ तुल्य भिन्न है।
हम अंश और हर दोनों को चार से विभाजित कर सकते हैं। चार बटा आठ को चार से विभाजित करने पर एक बटा दो प्राप्त होता है, जो चार बटा आठ के तुल्य भिन्न है। इस प्रकार हम दिए हुए भिन्न के तुल्य भिन्न प्राप्त करने के आसान तरीके तक पहुंच गए हैं। अंश और हर दोनों को एक ही संख्या से गुणा करें या अंश और हर दोनों को समान संख्या से विभाजित करें। क्यों ना अब हम इनके तुल्य भिन्न प्राप्त करें। चौदह बटा अठारह ये तुल्य भिन्न प्राप्त करते हैं। सबसे पहले हम दोनों अंश और हर को एक ही संख्या से अर्थात दो गुणा करके तुल्य भिन्न प्राप्त करेंगे। इस प्रकार हमें नए भिन्न के रूप में चौदह गुना दो बटा अठारह गुना दो, अट्ठाईस बटा छत्तीस प्राप्त हुआ। अब हम इन्हें तीन से गुणा करेंगे, जिससे हमें चौदह गुना तीन बटा अठारह गुना तीन, बयालीस बटा चौपन प्राप्त होगा। आप भी इसी प्रकार अन्य भिन्न प्राप्त कर सकते हैं। अब हमें चौदह बटा अठारह तुल्य भिन्न विभाजन के तरीके से प्राप्त करना है। हम दोनों अंश और हर को समान संख्या दो से विभाजित करेंगे। इससे हमें चौदह भाग दो बटा अठारह भाग दो बराबर सात बटा नौ प्राप्त होगा। यहाँ ये बात बहुत महत्वपूर्ण है कि अंश और हर दोनों को समान संख्या से विभाजित करने के लिए हमें अंश और हर के सामान्य विभाजक अर्थात भाग देने वाली संख्या को खोजने की आवश्यकता है। मिसाल के तौर पर दो चौदह और अठारह का विभाजक है, इसलिए हम अंश और हर दोनों को दो से विभाजित कर सकते हैं, जबकि सात चौदह का विभाजक है लेकिन अठारह का नहीं, इसलिए हम अंश और हर दोनों को सात से विभाजित नहीं कर सकते हैं। हमने क्या सीखा? जब दो भिन्न समान मूल्य दर्शाते हैं तो उन्हें तुल्य भिन्न कहते हैं। हम अंश और हर दोनों को एक ही संख्या से गुणा या विभाजित करके एक तुल्य भिन्न प्राप्त कर सकते हैं। अंश और हर दोनों को समान संख्या से विभाजित करने की विधि द्वारा तुल्य भिन्न ज्ञात करने के लिए हमें अंश और हर की समान विभाजक संख्या का ज्ञात होना जरूरी है। विभिन्न आकृतियों का प्रयोग करते हुए तुल्य भिन्न के विभिन्न उदाहरण देखें। स्वाध्याय। आइए उन संख्याओं का पता लगाएं जो निम्नलिखित भिन्नों में गायब है। आठ बटा टिम्ब टिम्ब बराबर टिम्ब टिम्ब बटा नौ बराबर चौबीस बटा अठारह बराबर अड़तालीस बटा टिम्ब टिम्ब बराबर टिम्ब टिम्ब बटा चौपन।